देश राममय हो रहा है। रामलला का नूतन विग्रह नए दिव्य और भव्य मंदिर के गर्भगृह में स्थापित हो चुका है। विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा में कुछ दिन का वक्त बाकी बचा है, ये यूं कहिए कुछ घंटों का वक्त बाकी बचा है। आज उसी क्षण को याद करते हुए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र modi सार्वजनिक मंच पर भावुक हो गए। 22 जनवरी वो शुभ मुहूर्त जब रामलला के नूतन विग्रह का प्राण प्रतिष्ठा समारोह होगा, उस समय उस क्षण को याद कर, उस क्षण का की कल्पना करते हुए प्रधानमंत्री भावुक हो गए, उनकी आंख नम हो गई। प्रधानमंत्री की आंख गीली हुई, जो भाव उनके हृदय में है वो मानकर चलिए पूरे देश के हृदय में है। देश में कहीं जाइए आप, कश्मीर से कन्याकुमारी, असम से गुजरात तक, गांव में, शहर में, कस्बे में, हाट में, बाजार में, Ram Mandir को लेकर एक भावनाओं का ज्वार सबके हृदय में है और सबकी आंख नम हो रही है। उस उल्लास में, उस दिव्य अनुभूति में, ये एक और दृश्य है देश का और दूसरी ओर दृश्य है राजनीति का। राजनीति अभी भी थम नहीं रही, ठहर नहीं रही। 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होनी है और अभी भी वो कोशिशें की जा रही हैं, वो चालें चली जा रही हैं, वो हथकंडे अपनाए जा रहे हैं कि मामला कुछ उलझ जाए, कुछ लटक जाए, कोई विवाद खड़ा हो जाए, कोई वितंडा खड़ा हो जाए। एक नया राग छेड़ा गया कि रामलला विराजमान की जो मूर्ति है, यानी वो मूर्ति जिसकी अभी पूजा हो रही है इतने वर्षों से, उस मूर्ति को नए मंदिर के गर्भगृह के मूल स्थान में स्थापित करना चाहिए। ये बड़ी मूर्ति क्यों लगा रहे हैं इक्यावन इंच की, ये नहीं लगनी चाहिए। इसके लिए चिट्ठी पत्री लिखी जाने लगी। दिग्विजय सिंह जैसे लोग भी आ गए मैदान में। ये तो अच्छा हुआ, राम जी की कृपा हुई कि निर्णय हुआ कि रामलला विराजमान की वह मूर्ति इस नई मूर्ति के आगे मूल आसन पर विराजित होगी। यानी रामलला विराजमान की वह इतनी सी मूर्ति छह इंच की पहले आएगी, उसके पीछे पार्श्व में रामलला का यह नूतन विग्रह होगा। यह रामलला की ही कृपा थी कि विवाद बितंडा बनता, उससे पहले उसका समाधान खोज लिया गया। कहा गया था कि रामलला विराजमान नहीं तो मुकदमा जीता, वही तो पार्टी थे, ये नई मूर्ति कहां से आ गई, पुरानी मूर्ति लगाओ। इसका मतलब है कि विघ्न संतोषियों ने अभी हार नहीं मानी, वो रार ठानने को लगे हुए हैं, हार नहीं मान रहे। जब देश राम के नाम पर भावुक हो रहा है तो samajwadi party के बड़े नेता अखिलेश जी के चाचा shivpal yadav जी कह रहे हैं कि 1990 में जब हमारी सरकार थी तो अयोध्या में कार सेवकों पर गोली ठीक चलवाई थी, क्योंकि कार सेवक उत्पाती हो गए थे, कानून को बचाना था, संविधान को बचाना था, इसलिए गोली चलवाई और ठीक चलवाई। सोचिए, प्राण प्रतिष्ठा से कुछ दिन पूर्व जब पूरा देश एक भाव में है, उस वक्त इतना दुस्साहस जुटा लेना कि छाती ठोक कर माइक पर यह कहना कि गोली ठीक चलवाई थी, ये राजनीति कर सकते हैं।